दोस्तों नमस्ते, आज का फिर से एक नया वीडियो लेके आया हूँ, ketu के रिगार्डिंग लेके आया हूँ। मेरा जो फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग चलता है उसके उसका तीस अक्टूबर तक का डेट है, आप लोगों को पता है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में जो नंबर है उस पर आप लोग मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं और आप अगर आपका कुंडली सिलेक्ट होता है तो आपकी रीडिंग मिल जाएगी। तो दो सवालों के जवाब मिलते हैं उसमें। व्हाट्सएप ड्रॉप करिएगा नंबर पे, डिस्क्रिप्शन के नंबर पे, ठीक है। तो थर्टी अक्टूबर का तक का डेट है, उसमें अगर आप लोग भी करवाना चाहते हैं तो करवा सकते हैं। अभी जो नेक्स्ट राउंड चल रहा है, साइमल्टेनियसली बोलूँगा जी कि पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं तो आप कॉल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पर्सनल रीडिंग के लिए वो चार्जेबल होती है ऑब्वियसली, तो पैसे देने पड़ते हैं उसमें थोड़ा सा, तो वो चार्जेबल रहेगी। अपार्ट फ्रॉम that मैं जितना हो सके astrology के रिगार्डिंग आप लोगों को मदद करने की कोशिश करता हूँ कि अभी जो हम लोग जो बात कर रहे हैं, अभी जो हमारा मरकरी तक हमने पूरा कर लिया था, बुध तक पूरा कर लिया था, शनि से मैंने शुरू किया था और शनि बुध कंप्लीट कर लिया था। अब हम ketu के रिगार्डिंग बात कर रहे हैं। तो ketu के बारह हो राशियों में क्या असर रहता है अगर ketu पहले घर पर हो, तो उसके रिगार्डिंग हम बात कर रहे हैं। तो ketu अगर आपकी राशि में है, आपकी लगन में है, माफ़ कीजिएगा राशि नहीं लगन में है, तो राशि का भी आप देख सकते हैं, बट लगन के लिए मैं हिसाब से बता रहा हूँ ये। तो ketu अगर आपके पहले नंबर पे है, मतलब आप अगर aries लगन के हैं, मंगल के, मंगल आपकी, आपके वो लगन के ओनर है और नंबर वन लिखा है यहाँ पे, और ketu अगर आपके पहले घर पे बैठा है तो क्या रिजल्ट देगा। ketu की देख लीजिए कि तीन, अगर देखें तो तीन दृष्टियाँ होती हैं, एक पंचम, एक सप्तम और एक नवम। तो पाँच, सात और नौ को यहाँ से लगन से देखता है ketu. ketu यहाँ पे बैठे हुए हैं, मंगल के घर पे बैठा हुआ है और aries लगन में बैठा हुआ है, तो मंगल की क्वालिटीज़ ketu एब्जॉर्व कर लेगा और मंगल की क्वालिटीज़ एब्जॉर्व करके आपको एजुकेशन स्पिरिचुअलिटी की तरफ ले जाने की कोशिश करेगा और आप एग्रेसिव तरीके से उसमें फॉरवर्ड काम करेंगे। क्योंकि ketu क्या करता है जी कि मंगल जो एग्रेसिव प्लैनेट है, अगर मंगल स्ट्रांग है यहाँ पे तो वो उसको एक मैनु उसको चैनलाइज करता है स्पिरिचुअलिटी की तरफ और वेलफेयर की तरफ। तो अगर आप इस, अगर ketu पहले घर में बैठा है तो अगर आप मंगल आपका स्ट्रांग बैठा है तो आप ज़रूर मेडिकल लाइन में आप काम कर सकते हैं। अगर आपका मेडिकल, अगर आप प्रोफेशन चूज़ करते हैं, सूर्य कहीं स्ट्रांग बैठा है और मंगल अगर स्ट्रांग बैठा है तो मैं एडवाइजरी दूंगा जी कि आप मेडिकल लाइन पे या आईटी सेक्टर पे काम करें। मेडिकल लाइन पे ज़्यादा करिएगा क्योंकि यहाँ पे ketu आपको एक करेज देता है मेहनत करने की, आपको एक पावर देता है चैनलाइज करने की, और इससे आप डीपर स्टडीज़ में आप जा सकते हैं। आप देख सकते हैं ketu आपके एक डीपर स्टड लॉन्ग मतलब हायर स्टडीज़ और पंचमेश बुद्धि को देख रहा है, तो यहाँ पे मंगल की असर की वजह से आप एग्रेसिव काम, जैसे ब्लड रिलेटेड कोई भी चीज़ें हों उसमें, जैसे मेडिकल में ब्लड रिलेटेड काम होता है, ऑपरेशन सर्जन वगैरह होते हैं, तो उस चीज़ों में ketu चैनलाइज करेगा। ketu यहाँ पे आपको एजुकेशन ज़्यादा अच्छा देगा, स्पिरिचुअलिटी रिलेटेड या डीप नॉलेज के रिलेटेड आपकी बुद्धि काम करेगी, डीपर स्टडीज़ देने की कोशिश करेगा, मंगल रिलेटेड एजुकेशन देगा, एब्जॉर्व कर लेगा, उसकी उसके एग्रेशन को आपको चैनलाइज करके स्पिरिचुअलिटी और वेलफेयर की तरफ ले जाने की कोशिश करेगा। ketu सप्तम में देखेगा तो पार्टनरशिप में प्रॉब्लम देगा, वाइफ को रिलेटेड प्रॉब्लम देगा, और यहाँ पे राहु भी बैठे होंगे तो पार्टनरशिप और मैरिज के लिए खास अच्छा रिलेशन नहीं, चैनल अच्छा रहेगा, साइमल्टेन अच्छा प्रोडक्टिविटी नहीं देगा, क्योंकि अगर ketu के ऑपोजिट देखे तो राहु बैठेगा, तो इस कारणवश भी खास अच्छा रिजल्ट नहीं देगा। साइमल्टेनियस ketu अगर पंचम स्थान को देख रहा है तो कहीं ना कहीं रिलेशनशिप में भी कहीं ना कहीं लूफनेस आएगी और बच्चे रिलेटेड भी प्रॉब्लम होने के चांसेस है, और ये हर लगन में ketu पहले घर पे बैठेगा तो होने के चांसेस होंगे ही होंगे। तो ketu अगर पहले घर में अच्छे पॉजिटिव लगन में नहीं बैठता है तो ये सब दिक्कतें देगा। भाग्य के स्थान पे देखा गुरु का राशि है, अगर गुरु कहीं स्ट्रांग बैठा है तो भाग्य का सपोर्ट जरूर मिलेगा, और ketu भी ketu भी भाग्य में अच्छा सपोर्ट देगा, लेकिन आपको अकेले चलना पड़ेगा, अकेले मेहनत करनी पड़ेगी, तभी आपको लाइफ में ज़्यादा सक्सेस मिलेगा। हार्ड वर्किंग बनाएगा, थोड़ी सी स्लो ग्रोथ भी दे सकता है, कभी-कभी देखा जाता है जी कि यहाँ पे स्लो ग्रोथ मिलता है, लेकिन मंगल स्ट्रांग हो तो आपको अच्छी ग्रोथ मिल जाएगी। बहर ये ये था मेरा रिजल्ट आपका अगर ketu पहले घर aries लगन में हो तो। अब मैं कोशिश करूंगा जी कि ketu के रिगार्डिंग सारे एक एक करके लगन के रिगार्डिंग लगन के बारे में बताऊं, और साइमल्टेनियसली मैं लगनों के बारे में बता रहा हूं, तो नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूंगा अपार्ट फ्रॉम जो फ्री रीडिंग की वीडियोस आती हैं मेरी, उसके अलावा कोशिश करूंगा जी कि टॉरस लगन के बारे में भी आप लोगों को बताऊँ और ओवरऑल टॉरस लगन के बारे में बता पाऊँ। Thank you so much.